नमस्कार दोस्तों, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों, ये समय हमारी daily current affairs की वीडियो का है। आज है 21 अक्टूबर, तो चलिए 21 अक्टूबर की महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरों को देख लेते हैं। लेकिन उसके पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। साथ ही दोस्तों, परीक्षा संबंधी महत्वपूर्ण सूचनाओं के लिए और इन तथ्यों की पीडीएफ पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम और WhatsApp Channel भी ज्वाइन कर लीजिए। उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और वहां से आप इन तथ्यों की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं तथा परीक्षा संबंधी जो महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं, जो जानकारियां हैं, वो वहां से आपको मिल सकती हैं। ठीक है ना। तो चलिए 21 अक्टूबर की महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरों को देखते हैं। तो देखिए, पहली खबर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन आईपीयू का एक सौ इक्यासीवां सदस्य बना है? ठीक है ना। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा देश है जो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का एक सौ इक्यासीवां सदस्य बना है। ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। तो यह बना है जमैका। ठीक है ना, जमैका इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का एक सौ इक्यासीवां सदस्य देश बना है। अब देखिए आगे देखते हैं कि इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। तो देखिए, इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन की एक सौ उनचासवीं बैठक जिनेवा स्विट्जरलैंड में अभी संपन्न हुई है। भारत की तरफ से लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने इसमें हिस्सा लिया था। ठीक है ना। तो अभी एक सौ उनचासवीं बैठक इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन की जिनेवा स्विट्जरलैंड में संपन्न हुई और भारत की तरफ से लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने इसमें हिस्सा लिया था। ठीक है ना। नेक्स्ट है, एक सौ पचासवीं बैठक वर्ष 2025 में ताशकंद में होगी। यह भी तय हो गया है कि एक सौ पचासवीं बैठक कहाँ होगी, तो वह ताशकंद उज्बेकिस्तान में होगी, वर्ष 2025 में होगी। तो एक सौ उनचासवीं बैठक कहाँ हुई? जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई। और एक सौ पचासवीं बैठक कहाँ होगी? ताशकंद उज्बेकिस्तान में होगी। ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, नाम तो जरूर सुना होगा आपने। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की सातवीं सभा का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो यह किया जाएगा नई दिल्ली में। ठीक है ना। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की सातवीं सभा का आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा और इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो यह में होगा। तो देखिए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की सातवीं सभा का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो नई दिल्ली में, और अध्यक्षता भारत करेगा। आपको पता है कि आईएसए की जो स्थापना हुई थी, यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना 2015 में भारत और फ्रांस ने मिलकर किया था। और इसका मुख्य मुख्यालय कहाँ है? गुरुग्राम में है। ठीक है ना, इसका मुख्यालय गुरुग्राम में है। ठीक, और 2015 में भारत एवं फ्रांस ने मिलकर आईएसए की स्थापना की थी। ठीक है ना। इसका उद्देश्य है स्वच्छ ऊर्जा, सोलर एनर्जी को बढ़ावा देना। ठीक है, चलिए अगला बिंदु देखते हैं, भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कहां पर सागर कवच तटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो देखिए, भारतीय तटरक्षक बल द्वारा गुजरात तथा दमन एवं दीव में सागर कवच तटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया गया है, ठीक है ना। इस तथ्य को याद रखेंगे। भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कहां पर सागर कवच तटीय सुरक्षा अभ्यास, इसे इस बिंदु को याद रखेंगे, का आयोजन किया गया, तो यह किया गया गुजरात तथा दमन एवं दीव में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए एक मसौदा पत्र तैयार किया है? ठीक है, किस राज्य सरकार ने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए एक मसौदा पत्र तैयार किया है? तो यह तैयार किया है असम ने। अब आप हमें कमेंट करके बताइए कि किस राज्य ने सबसे पहले यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया, ठीक है। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि भारत में किस राज्य ने सबसे पहले यूनिफॉर्म सिविल कोड अभी लागू किया है, ठीक है। तो ये इस बिंदु को देखते हैं कि किस राज्य सरकार ने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए एक मसौदा पत्र तैयार किया है, तो असम ने तैयार किया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। देखिए, हाल ही में खादी स्वतंत्रता का ताना बाना, ठीक है, खादी स्वतंत्रता का ताना बाना प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है नई दिल्ली में, ठीक है। फिर से सुनिए, हाल ही में खादी स्वतंत्रता का ताना बाना प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं, लेकिन उसके पहले दोस्तों आपको हमारे ये वीडियो कैसी लग रही है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों हम केवल उन्हीं चुनिंदा प्रश्नों को अपने daily current affairs में शामिल करते हैं जिनकी परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक होती है, इसलिए हमारी वीडियो बहुत छोटी होती है, पूरा देखने का प्रयास करें और उन बिंदुओं को आप नोट नोट भी कर सकते हैं। साथ ही अगर आप इसे नोट न कर पाए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल या WhatsApp Channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, और वहां से इन तथ्यों की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। हाल ही में उत्तर कोरिया ने अपने संशोधित संविधान में किस देश को अपना शत्रु देश घोषित किया है? तो यह किया है किसको? दक्षिण कोरिया को। आपको पता है कि उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया की दुश्मनी कितनी चरम पे है। तो हाल ही में उत्तर कोरिया ने अपने संशोधित संविधान में दक्षिण कोरिया को अपना शत्रु देश घोषित किया है। और हमने आपको पहले भी बताया था कि उसने ट्रेन से संपर्क और सड़क मार्ग के संपर्क को समाप्त कर दिया है, ठीक है ना। तो वर्तमान में उत्तर कोरिया और दक्षिणी कोरिया में खूब तनातनी है और उत्तर कोरिया ने अपने संशोधित संविधान में दक्षिण कोरिया को अपना शत्रु देश घोषित किया है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। हाल ही में इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने पदभार संभाला है? इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने पदभार संभाला? तो वो संभाला है प्रबोवो सुबियांतो ने। आपको इस पॉइंट को बहुत याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, यह पूछा जा सकता है। हाल ही में इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने पदभार संभाला? तो वह संभाला है प्रबोवो सुबियांतो ने, ठीक है ना। यह आठवें राष्ट्रपति है इंडोनेशिया के। कौन से हैं? आठवें राष्ट्रपति हैं इंडोनेशिया के। कौन? प्रबोवो सुबियांतो, ठीक है ना, इसे याद रखिएगा आप। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। देखिए, हाल ही में भारतीय रेलवे ने अग्रिम आरक्षण की अवधि को 120 दिन से घटाकर कितना कर दिया है? ठीक है, फिर से सुनिए। हाल ही में भारतीय रेलवे ने अग्रिम आरक्षण की अवधि को 120 दिन से घटाकर कितना कर दिया है? तो वह कर दिया है 60 दिन। अब इसका मतलब क्या हुआ? देखिए, अगर आपको कहीं जाना था तो 120 दिन बाद कहीं जाना है तो आप 120 दिन पहले ही उसका रिजर्वेशन रेलवे में करा सकते थे, ठीक है ना। 120 दिन यानी चार महीने पहले आप प्लान कर सकते थे। अगर आपको अगर दिसंबर में जाना है तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर यानी सितंबर में ही आप उसका आरक्षण करा सकते थे, ठीक है ना, रेलवे में। तो अब देखिए रेलवे ने क्या किया है, अब इस अवधि को घटा दिया है। अब 120 दिन से घटा करके 60 दिन कर दिया है। और अब अगर आपको कहीं जाना है तो आप दो महीने पहले यानी 60 दिन के अवधि के बीच में आप रिजर्वेशन करा सकते हैं और 60 दिन का आपको समय मिलेगा, ठीक है ना। तो आप इसे याद रखिएगा, पहले 120 दिन पहले आप रिजर्वेशन करा सकते थे, लेकिन वर्तमान में यह घट के 60 दिन हो गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। देखिए, दिसंबर में होने वाले 20वें चरण के एशियाई महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में पहली बार किया जाएगा? फिर से सुनिए, दिसंबर में होने वाले 20वें चरण के एशियाई महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में पहली बार किया जाएगा? तो यह किया जाएगा भारत में, ठीक है ना। पहली बार देखिए, ये एशियाई महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप, इसे जरूर याद रखिएगा, एशियाई महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप, इसके 20वें चरण का आयोजन पहले अलमाटी में होना था, लेकिन किसी कारणवश यह जो है वहां से स्थगित कर दिया गया और यह पहली बार भारत में आयोजित होने जा रहा है। कब? दिसंबर में होने वाला है, ठीक है। तो दिसंबर में होने वाले 20वें चरण के एशियाई महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप का आयोजन भारत में पहली बार किया जाएगा, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह जरूर पूछा जा सकता है, ठीक है ना।
तो दोस्तों ये थे आज के हमारे यानी इक्कीस अक्टूबर के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्य। आपको ये तथ्य कैसे लगे आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आप इनकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल या WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप इनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट वो सबसे पहले आपको मिले। तो आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेहनत से पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए तथ्यों के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।